Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग biochemistryandclinicalpathology का chapter number third and lecture number four, है ना। ये लास्ट लेक्चर है जिसके अंदर हम लोग protein malnutrition disease या disease related to protein malnutrition. Malnutrition क्या होता है? देखो, किसी भी वर्ड के आगे, किसी भी शब्द के आगे ये लग जाएगा मॉल, ठीक है ना। इसका मतलब होता है उसकी कमी, कमी कह लो या गड़बड़ी कह लो, क्या कह लो इसे, गड़बड़ी कह लो। यानी कि न्यूट्रिशन में क्या हो गई है, गड़बड़ी। और किसके न्यूट्रिशन में गड़बड़ी हो गई है? प्रोटीन की न्यूट्रिशन में गड़बड़ी हो गई है। तो protein malnutrition, कई बार शब्द सुना होगा तुम लोगों ने, माल फंक्शन सुना है, माल फंक्शन। तो इसका मतलब होता है फंक्शन में दिक्कत आ गई। तो मॉल प्रैक्टिस, गलत तरीके, तो ये माल वर्ड लग जाता है, कमी या गड़बड़ी, ठीक है। अब जब प्रोटीन की कमी हो जाती है बॉडी में छोटे पर से, तो दो खास बीमारियां, इसको हम क्या कहते हैं, kwashiorkor और marasmus. तुम तो कहोगे सर ये तो पता है हमें, है ना, पता होगा, सबको पता होगा, सबने बचपन में पढ़ रखा होगा। तो कुछ खास नहीं है आज का लेक्चर। kwashiorkor marasmus प्रोटीन की कमी की वजह से हो जाती है। इसी को कई बार हम लोग कंबाइंड फॉर्म में क्या कह देते हैं, स्टार्ट करते हैं यहाँ पे हम लोग। तो यहाँ तक बातें हमें समझ में आ गई हैं। तो हम लोग एक वर्ड आता है protein energy malnutrition. क्या आता है? Protein energy malnutrition, है ना। इसको हम लोग पी ई एम बी कह देते हैं, है ना। प्रोटीन और साथ साथ में एनर्जी की भी कमी हो जाए तो protein energy malnutrition, ये शब्द भी यहां पर कहीं ना कहीं काउंट होता है। यानी कि protein energy malnutrition के अंदर इसको पढ़ लो, चाहे protein malnutrition के अंदर पढ़ लो। डिजीज हमारे पास दो आती है, kwashiorkor और marasmus. तो क्लियर है, malnutrition of protein का मतलब समझ में आ गया, तो उसकी डेफिनेशन की हमें यहां जरूरत नहीं है, ठीक है ना। malnutrition यानी कि इनसफिशिएंसी या deficiency of protein in diet, simple समझ लेना इसको। malnutrition of protein का मतलब क्या हो जाएगा, डेफिशिएंसी यानी कमी ऑफ प्रोटीन इन डाइट। हमारी डाइट में, हमारे खाने में प्रोटीन की कमी होना, that is malnutrition of protein, ठीक है। तो हम लोग कहते हैं दो बीमारियां इसमें बड़ी कॉमन है, kwashiorkor और marasmus. तो kwashiorkor क्या होता है आओ समझते हैं। Kwashiorkor also known as oedematous, oedematous मतलब सूजन, फूल जाना, ठीक है। Oedematous malnutrition because of its association with oedema, fluid retention. Body में क्या होता है, कुछ खास पार्ट्स में फ्लूइड क्या होता है, इकट्ठा हो जाता है बॉडी में, ठीक है ना। अब यहाँ डायग्राम दिखाऊंगा तुम लोगों को मैं। It is nutritional disorder, ये एक न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर है, most often seen in region experiencing famine. Famine मतलब अकाल, है ना। अब तो अपना इंडिया काफी बेटर हो गया है, लेकिन अभी बहुत से जैसे कि नाइजीरिया या अपने जो, अ, सोमालिया वगैरह जो कंट्रीज हैं, ऐसी ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पर अकाल पड़ा है, खाने की बहुत लाले पड़े हुए हैं, ठीक है। अपने इंडिया में भी कभी ऐसा होता था, लेकिन आज की डेट में ऐसा नहीं है। तो फेमाइन का मतलब क्या हो गया? अकाल। ऐसी जगह जहाँ पर क्या अकाल पड़ा हुआ है, दाने दाने को मोहताज हो रखा आदमी। It is a form of malnutrition caused by lack of protein. ये ऐसा माल न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशन तो सब आता है, कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, विटामिन सब आ जाते हैं, लेकिन ये एक ऐसा माल न्यूट्रिशन है जिसके अंदर प्रोटीन की कमी होती है, इसीलिए इसे protein malnutrition कहा गया है डाइट के अंदर। People who have kwashiorkor typically have an externally emaciated appearance. Emaciated मतलब एक खराब सा डिस्टर्बेंस सा हो जाता है, ठीक है। In all body parts except their ankle, feet and belly which swell with fluid, ठीक है, जो कि फ्लूइड की वजह से सूज जाते हैं। हम देख सकते हैं बच्चे, ज्यादातर बच्चों में पाया जाता है ये, ठीक है। क्या क्या है यहाँ पर हमारे पास? एंकल, पैर के एंकल हैं, दिख नहीं रहे हैं, फीट होते हैं, और ये बेली देख रहे हो, ये सबसे बड़ी निशानी है ये। ये बच्चों के पेट ऐसे बाहर आ जाते हैं। गाँव में चले जाओ तो गाँव में कुछ बच्चों के पेट बाहर दिखाई पड़ेंगे तुम्हें छोटे पर, तो ये निशानी है, पेट इस तरह से बड़ा अजीब सा, यहाँ तब भी थोड़ा ठीक लग रहा है, बड़ा अजीब सा बाहर आ जाता है ये, ठीक है। तो ये निशानी है, देख रहे हो बच्चे थोड़ा सा दूसरी कंट्री के हैं ये, तो वहां पे जहाँ अकाल पड़ा हुआ है वहां पे ऐसे बच्चे हैं, है ना। डब्ल्यू एच ओ वगैरह जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है या जो अपनी, आ, ऐसी संस्थाएं हैं, इन्हीं बच्चों की हेल्प के लिए बनी हुई है, है ना। तो ये निशानी है किसकी? kwashiorkor की। आगे आते हैं, kwashiorkor is rarely found in United States. United State में होता ही नहीं है, वहां पर प्रॉपर डेवलप हो चुका है। And other countries with generally steady food supply. Steady मतलब जहां लगातार फूड की सप्लाई है, और यूनाइटेड स्टेट यहां पर kwashiorkor नहीं होता है। It's most common is sub Saharan Africa. सबसे ज्यादा कहां पाया जाएगा? Sub Saharan Africa and other countries where people routinely have a limited supply of food. जहां लोगों को रूटीन में खाना नहीं मिल रहा है, पता दिन में एक ही बार खाना मिल रहा है, दो दिन में एक बार खाना मिल रहा है, मिल रहा है, तो रूटीन में ही खाना नहीं मिल रहा उनको, वहां पे ज्यादा पाया जाता है। Most people who are affected by kwashiorkor recover fully if they are treated early. जो लोग kwashiorkor से अफेक्टेड होते हैं वो फुल्ली रिकवर हो जाते हैं अगर समय से अर्ली, जल्दी ही उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया जाए। Treatment involves introducing extra calories. Treatment में क्या होता है, हम लोग एक्स्ट्रा कैलोरी मतलब खाना ही ट्रीटमेंट है इसका, खाना ही ट्रीटमेंट है। खाना देना स्टार्ट करेंगे जिसमें एक्स्ट्रा कैलोरी होगी एंड प्रोटीन इनटू डाइट, है ना, कैलोरीज एंड प्रोटीन डाइट में देना स्टार्ट करेंगे। Children who develop kwashiorkor may not grow और डेवलप प्रॉपरली। जिनको kwashiorkor होता है बच्चों को, वो ग्रो नहीं करते हैं और डेवलप नहीं करते हैं properly and may remain stunted. Stunted मतलब जिनकी ग्रोथ प्रॉपर नहीं होती, नाटे बोने से रह जाएंगे for the rest of their life, पूरी जिंदगी वो फिर वैसे रह जाते हैं। There can be serious complication, कुछ सीरियस कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं उसकी वजह से, ठीक है। When treatment is delayed, delay मतलब लेट कर दिया जाएगा ट्रीटमेंट, जिसमें क्या क्या होगा, कोमा में जा सकते हैं, शॉक लग सकता है। शॉक का मतलब होता है बहुत से बॉडी के ऑर्गन में ब्लड की सप्लाई प्रॉपर नहीं होती है, ठीक है। Permanent mental and physical disability, permanently दिमागी तौर पर या शारीरिक तौर पर कमजोर हो सकते हैं, ये कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो सकती हैं।
Kwashiorkor can be life threatening, जिंदगी मौत भी हो सकती है। If it's left untreated it can cause major organ failure and eventually death, ultimately death भी हो सकती है, तो ध्यान रखना है। ये एक तरह का इसका इंट्रोडक्टरी पार्ट था। यहाँ पे kwashiorkar के बारे में हमने लगभग सारी बातें जान ली, ठीक है ना। तो kwashiorkor पे क्या होता है, ठीक है, किन कंट्री में पाया जाता है, पता है ही, प्रोटीन की वजह से हो रहा है। अब देख लें जरा व्हाट कॉजेज kwashiorkor, किसकी वजह से होता है, तो सीधा सा आंसर है प्रोटीन की कमी की वजह से, ठीक है ना। तो अब लेकिन हमें अगर क्वेश्चन आता है व्हाट कॉजेज kwashiorkor, तो no doubt lack of protein, लेकिन उसके अलावा और क्या लिखेंगे आओ समझते हैं। Kwashiorkor is caused by the lack of protein in diet. एक लाइन का आंसर ही खत्म हो गया हमारा। But every cell in your body contain protein, हर एक सेल में प्रोटीन पाई जाती है। You need protein in your diet for your, तुम्हें अपनी डाइट में प्रोटीन की जरूरत है for your body to repair cell, cell को रिपेयर करने के लिए, टू मेक न्यू सेल, नए सेल बनाने के लिए, इनके लिए क्या चाहिए होता है हमें, प्रोटीन चाहिए होती है। A healthy human body regenerates cells in this way constantly, और इस तरीके से एक हेल्दी बॉडी लगातार सेल बॉडी में जनरेट करती है। तो कहीं ना कहीं प्रोटीन का बहुत बड़ा रोल है सेल के ग्रोथ में और नए सेल के डेवलपमेंट में। Protein is also specially important for growth during childhood, बचपन में प्रोटीन की बहुत जरूरत होती है एंड प्रेगनेंसी के टाइम में बहुत ज्यादा चाहिए होता है। If the body lacks protein, growth and normally body functions will begin to shut down, जो फंक्शन है बॉडी के रुक जाएंगे एंड kwashiorkor में डेवलप। तो अल्टीमेटली क्या है, प्रोटीन से तो होता ही है, कुछ और रिलेटेड चीजें साथ में दे रखी हैं जिससे कि थोड़ा सा क्या है रिटर्न थ्योरी में दे सकते हो। एक या दो नंबर का है तो सीधा इतना लिख के छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन थोड़ी बातें यहाँ पे लिखनी पड़ेंगी अगर तीन नंबर में पांच नंबर में है। Now kwashiorkor is most common in countries where there is a limited supply और लैक ऑफ फूड। उन कंट्रीज में ज्यादा पाया जाता है जहां पे लिमिटेड सप्लाई खाने की है या खाना है ही नहीं। It is mostly found in children and infants, जो नए पैदा हुए बच्चे होते हैं एक साल से पांच साल, ठीक है, उसके बीच में पाया जाता है। In sub Saharan Africa, South East Asia and Central America, ठीक है ना, ये कहां पाए जाते हैं, यहां पे पाए जाते हैं। क्लियर है? ओके। अ लिमिटेड सप्लाई और lack of food is common in these countries. Supply जो खाने की लिमिटेड है और खाने में कमी है इन कंट्रीज में, खाने की कमी है during times of famine caused by natural disaster. जब फेमाइन हो जाता है, जब अकाल पड़ जाता है तो खाने की कमी पड़ जाती है, भंडारण है ही नहीं। सच एज है ना, ड्रॉट, बाढ़ आ गई, सॉरी सूखा पड़ गया या बाढ़ आ गई, और पॉलिटिकल अनरेस्ट। पॉलिटिकल अनरेस्ट का मतलब जैसे कि अभी हम देख सकते हैं दो कंट्रीज के बीच में लड़ाई वगैरह हो जाए, सप्लाई बंद कर दी गई खाने पीने की एक कंट्री की, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, खाने पीने की कमी पड़ जाती है। A lack of nutritional knowledge and regional dependence on low protein diet, ठीक है ना, क्या कह रहा है, a lack of regional, uh, nutritional knowledge. कई बार न्यूट्रिशन की नॉलेज की कमी होती है, हमें आइडिया ही नहीं है कि ये न्यूट्रिशन हमारे लिए कितना जरूरी है, ऐसा भी होता है। तो प्रोटीन की तो कमी होती ही होती है, लैक ऑफ प्रोटीन, लेकिन ये सारी चीजें कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली प्रोटीन की कमी करवा देती हैं। इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ये हो जाएगा lack of nutrition of knowledge and regional dependence on low protein diets, या जहां के लोग लो प्रोटीन डाइट खाते हैं, such as maize based diet, जहां मेज ज्यादा खाया जा रहा है, of many South American country can also cause people to develop this condition. ऐसी सिचुएशन में भी kwashiorkor हो जाएगा। This condition is rare in countries where most people have access to enough food and are able to eat adequate amount of protein. अब ये उन कंट्री में नहीं पाया जाएगा जहां पर सफिशिएंट पर्याप्त मात्रा में खाना पीना है। If kwashiorkor does occur in United States, अगर वहां ये हो जाता है, it can be sign of abuse. ये अब्यूज का साइन है। अब्यूज मतलब कह सकते हो एक तरह से हम कि किसी को खाना पीना ना दिया गया हो, या नेग्लिजेंसी हो, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट में पर्याप्त मात्रा में खाना पीना है सबके लिए, ठीक है ना, तो वहां पर ये नहीं हो सकता है। तो ये अब्यूज का साइन हो सकता है, मतलब जानबूझ के किसी को ना दिया गया हो, या किसी ने लापरवाही कर दी गई हो, या फैड डाइट। फैड डाइट मतलब क्या होता है, कुछ ऐसी डाइट जिसके अंदर हम ऐसी डाइट खा रहे हो जानबूझ करके जिसमें प्रोटीन की कमी हो। एंड it's fad diet एक उसको भी कहते हैं, जब हम लोग पतला होने के लिए कई बार कुछ चीजें खाते हैं तो कई बार उसमें क्या होता है, न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है। And it found, found mostly in children और ओल्डर अडल्ट्स, और वहां पर ये क्या बच्चों में और ओल्डर अडल्ट्स में पाया जाता है। It can also be a sign of an underlying condition such as H I V. H I V का भी साइन हो सकता है। क्लियर है? सिम्टम्स क्या है, ये इंपॉर्टेंट आ गया हमारे पास। एक सिम्टम्स हम बात कर लेंगे। Change in skin and hair colour, ठीक है, रस्ट कलर का हो जाता है, टेक्सचर बदल जाएगा, थकान होगी, डायरिया हो जाएगा, loss of muscle mass, mass गिर जाएगा, वेट गिर जाता है, फेलियर टू ग्रो और गेन वेट, वेट नहीं बढ़ेगा, एडिमा, स्वेलिंग आ जाएगी, damage immune system, immune system हमारा डैमेज हो जाएगा, which can lead to more frequent and severe infection, जिसकी वजह से बॉडी में अलग अलग तरीके के इन्फेक्शन होना स्टार्ट हो जाएंगे, चिड़चिड़ापन हो जाएगा, फ्लैकी रैशेस और शॉक, शॉक लग सकता है। कैसे डायग्नोज करेंगे इसको, कैसे पता लगेगा कि kwashiorkor है, जो बीमारी है, क्योंकि थोड़ी सी दिक्कत होती है। If kwashiorkor is suspected, अगर संदिग्ध है किसी को kwashiorkor संभावना है, your doctor will first examine you to check for an enlarged liver. सबसे पहले वो लिवर चेक करेगा कि लिवर बढ़ा हुआ है क्या, जिसको हम लोग हेपेटोमेगाली भी कहते हैं। एंड स्वेलिंग, बॉडी में स्वेलिंग चेक करेगा, ऊपर से दिख जाता है ये लिवर, यहाँ हाथ लगाओ तो लिवर का समझ में आता है। और नेक्स्ट स्टेप में वो ब्लड चेक करेगा, ब्लड एंड यूरिन टेस्ट करवाएगा, may be order to measure the level of protein and sugar in your blood. Blood के अंदर कितना, अ, यूरिन और, अ, तुम्हारा जो शुगर है उसका लेवल चेक करवाएगा, प्रोटीन और यूरिन का। अदर टेस्ट में भी परफॉर्म, कुछ और टेस्ट हो सकते हैं on your blood and urine to measure signs of malnutrition, जिससे कि माल न्यूट्रिशन के बारे में समझ में आ सके, and lack of protein. These test में लुक फॉर मसल्स ब्रेकडाउन, यहाँ पे हम टेस्ट जो रहते हैं उसमें हम ये देखते हैं कि मसल्स का ब्रेकडाउन हो रहा है, एंड एसेस किडनी फंक्शन, और किडनी के फंक्शन चेक करते हैं, ओवरऑल हेल्थ एंड ग्रोथ को चेक करते हैं। दीज टेस्ट इंक्लूड्स, क्या क्या है इसके अंदर, Arterial blood gas, blood urea nitrogen जिसको हम बन भी कहते हैं, ब्लड लेवल ऑफ क्रिएटिन को चेक करेंगे, blood level of potassium check करेंगे, यूरिन एनालिसिस करेंगे, complete blood count CBC check करेंगे। तो यहां से हमको एक आइडिया लगता है कि किसी इंसान को kwashiorkor है या नहीं है। तो सिम्टम्स हो गए, डायग्नोसिस के तरीके हो गए। अब हम इसका क्या देख लेते हैं, ट्रीटमेंट देख लेते हैं। तो ट्रीटमेंट सबको पता है, हम लोग क्या करेंगे, प्रोटीन डाइट को स्टार्ट करेंगे। बट कैसे, आओ समझते हैं। Kwashiorkor can be corrected by eating more protein and more calories. ज्यादा चीजें खाएंगे, ठीक है, ज्यादा कैलोरी, कैलोरी मतलब समझते हो ना, ताकतवर चीजें हैं, कार्बोहाइड्रेट वगैरह है अपनी, प्रोटीन ज्यादा खाएंगे, कैलोरी ज्यादा खाएंगे। Specially if treatment is started early, अगर जल्दी स्टार्ट हो गया है तो सबसे पहले खाने से ही शुरुआत करी जाती है। You may first be given more calorie, सबसे पहले शुरुआत में कैलोरी ज्यादा दी जाती है ताकि ताकत आए शरीर में, in the form of carbohydrate, sugar and fats, इसके रूप में आपको कैलोरी प्रोवाइड कराई जाएगी। Once this calorie provide energy, you will be given food with protein. उसके बाद जब ताकत आती है शरीर में, फिर आपको प्रोटीन देना स्टार्ट किया जाता है। Foods must be introduced and calories should be increase slowly. धीरे धीरे खाना बढ़ाया जाएगा आपका और कैलोरी बढ़ाई जाएगी, because you have been without proper nutrition for long period, क्योंकि बहुत लंबे समय से आपने खाना नहीं खाया था तो बॉडी को एकदम से एडजस्ट करने में दिक्कत आती है। Your body may need to adjust to the increased intake. फिर धीरे धीरे आपकी बॉडी को एडजस्ट करना है इंक्रीज इंटेक। जो कभी आप आधी रोटी खा रहे हो, एक कौरा खा रहे हो, फिर एकदम से चार रोटी खा लोगे महीनों बाद, तो दिक्कत करता है, तो धीरे धीरे बढ़ाया जाता है। Your doctor will also recommended long term vitamins and mineral supplementation to your doctor. Vitamin और मिनरल का सप्लीमेंट भी वो रिकमेंड कर सकता है, डिपेंड करेगा सिचुएशन पे। अब what are the complication, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। Even with treatment children who have had kwashiorkor may never reach their full growth and height potential. कई बार ऐसा भी होता है पूरा ट्रीटमेंट हो रहा है उसके बाद भी पूरी रिकवरी नहीं हो पाती है। If treatment comes too late, बहुत देर से ट्रीटमेंट स्टार्ट होगा, child may have permanent physical and mental disability. बहुत लेट स्टार्ट करेंगे तो एक बच्चे को हो सकता है कि परमानेंट फिजिकल और मेंटल बीमारियां रह जाएं उसके अंदर। If left untreated, अगर इलाज ही नहीं कराया, the condition can lead to coma, shock और डेथ, मौत भी हो सकती है। क्लियर है? kwashiorkor कुछ नहीं था, मेन मेन पॉइंट्स हैं इसके अंदर, एक दिमाग में सेट कर लोगे तो खुद से बना के लिख भी लोगे, ठीक है ना। marasmus क्या होता है? marasmus. अब देखो marasmus में और kwashiorkor में थोड़ी सी थोड़ी सी डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है? Marasmus is a form of severe malnutrition. यहां पर सारी चीजें आता है, प्रोटीन तो है ही है, साथ साथ में दूसरी चीजें भी आ जाती हैं। यहां स्पेशली प्रोटीन की कमी नहीं होती है, स्पेशली क्या है यहाँ पे माल न्यूट्रिशन है। It can occur in anyone who has severe malnutrition, ठीक है, माल न्यूट्रिशन यानी कि प्रोटीन की कमी भी इसके अंदर काउंट की जाती है। But it usually occur in children, but खास करके बच्चों में होता है। It typically occurs in developing countries. वो वैसी कंट्रीज थी जहां खाना पीना है ही नहीं, ये डेवलपिंग कंट्री यानी कि ये जो डेवलपिंग कंट्रीज है वहां पे हो सकता है। ध्यान रखना, अभी डिफरेंस भी देखेंगे इसका हम लोग। Marasmus can be life threatening हो सकता है, ये जिंदगी पे और मौत का सवाल ही बन सकती है। But you can get treatment for it, but तुमको यहाँ ट्रीटमेंट मिल सकता है अगर टाइम से कराओगे तो।
अब सिम्टम्स ऑफ marasmus, देखो अब देखो यहाँ से डायग्राम सब तुम्हें चीजें समझ में आ जाएंगी। उसमें देखा था पेट निकल आया था, अब यहाँ देखो बच्चे का पूरा रिब्स साफ साफ चमक रहा है ये, है ना, पूरे हाथ का जो मसल्स है चला गया है, वेट खत्म हो गया बच्चे का एकदम से, ये देख रहे हो ये, तो ये पूरा सिम्टम्स है। पिक्चर से दिमाग में एक चीज सेट हो जाएगी तुम्हारे, अच्छा marasmus. अब marasmus देखो कोई हंसेगा नहीं, marasmus मतलब हंसने वाली बात नहीं है। जैसे ना marasmus एक है हमारा क्या, kwashiorkor, marasmus, marasmus से तुम्हारे दिमाग में क्या आएगा, मरा, एक मरा शब्द है, ठीक है, याद रखने का तरीका बता रहा हूं मैं, हंसने वाली बात नहीं है, कोई हंसेगा नहीं, ठीक है। मरा हुआ, या हम कैसे एक हिंदी में शब्द आता है मरियल, जो जिसके अंदर जान सी नहीं होती है, तो वहां से marasmus का एक टर्म याद हो जाएगा कि बच्चे में बिल्कुल जान सी नहीं है, बच्चा बिल्कुल एकदम, जैसे हिंदी शब्द बोल देते हैं हम लोग मरियल जैसा बोल देते हैं, शब्द इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बट याद रखने का तरीका बता रहा हूं मैं कि बच्चा बिल्कुल सूख गया है, बिल्कुल इसके अंदर मसल्स वगैरह नहीं है, तो यहां से तुम्हें marasmus से मरियल इस तरह से याद रख सकते हो। क्लियर है, ठीक है, कोई मजाक नहीं उड़ाएगा, देखो सीधी बता रहा हूं मैं, याद रखने का तरीका बताया मैंने। आगे आते हैं अब symptoms of marasmus. The main symptom of marasmus is being underweight. बच्चा कैसा हो जाएगा, अंडरवेट चला जाएगा, वजन बहुत गिर जाएगा, देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर। Children with this condition have lost a lot of muscle, बहुत ज्यादा मसल्स देख सकते हैं, उसकी बॉडी में कोई मसल्स नहीं है, मसल मास गिर जाता है। सबक्यूटेनियस फैट, जो स्किन के नीचे फैट होता है बिल्कुल खत्म हो जाएगा। Subcutaneous fat is the layer of the fat just under the skin, यहाँ पे स्किन पकड़ोगे इसकी तो स्किन खिंच के आ जाएगी, सबक्यूटेनियस फैट खत्म हो जाता है, ठीक है। ड्राई स्किन, स्किन सूखी सूखी होती है। ब्रिटल हेयर, हेयर ऐसे तोड़ोगे ऐसे कर दो ना तो हेयर टूट जाते हैं। Are also symptoms of marasmus. In children with marasmus the following can also occur. क्या क्या है, क्रोनिक डायरिया हो सकता है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकते हैं, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी हो सकती है, स्टंटेड ग्रोथ हो सकती है। मतलब ये कंडीशन भी देखी जाती है marasmus वाले बच्चे में। क्लियर है बातें। नेक्स्ट, सीरियसली माल न्यूट, माल न्यूरिश, जिसमें बहुत जबरदस्त तरीके से कमी है न्यूट्रिशन की। Children may look older and have little to no energy और enthusiasm for anything. वो बच्चा बूढ़ा सा लगेगा, बहुत बड़ा सा लगेगा और उसके अंदर कोई एनर्जी नहीं होती है, कोई इंथ्यूजियाज्म नहीं है। इंथ्यूजियाज्म मतलब एकदम है ना, जोश नहीं होगा और वो कुछ नहीं कर सकता, मतलब बिल्कुल ऐसा रहेगा कि उसके अंदर जान नहीं है। Marasmus can also make children short tempered, गुस्सा आएगा बहुत जल्दी, एंड इरिटेबल, चिड़चिड़े हो जाएंगे। But this is usually a more common symptoms of kwashiorkor. ये इसमें ही पाया जाता है, बट ये सिम्टम कॉमन ज्यादा किसमें है, kwashiorkor में है। कॉजेज ऑफ marasmus, फिर वही बात आ गई, nutri-, nutrient deficiency is the main cause of marasmus. अब यहां पर प्रोटीन तो है ही है, साथ साथ में दूसरी न्यूट्रिशन भी जुड़े हुए हैं marasmus में। It occur in children that don't ingest enough protein, calories, carbohydrate and other important nutrients. तो यहाँ पर प्रोटीन तो है ही है, साथ साथ में दूसरे भी प्रोटीन, दूसरे भी न्यूट्रिशन है वो इन्वॉल्व है। This is usually due to the poverty, गरीबी की वजह से, एंड स्कैसिटी ऑफ फूड, या खाने की कमी की वजह से हो जाता है। तो मेनली यहाँ पर क्या गरीबी है, मतलब खाना तो है लेकिन गरीबी की वजह से वो खाना खा नहीं पा रहा है, उतना पर्याप्त मात्रा में घर पे नहीं आता किसी के, उन बच्चों में हो जाता है ये। There are several types of malnutrition, कई तरह के माल न्यूट्रिशन होते हैं। A malnourished child may have something other than marasmus.
Among the more common types of malnutrition, malnutrition are serious deficiencies in, ठीक है ना, कह रहा है माल न्यूट्रिशन कई टाइप का हो सकता है। अब मालन्यूरिश चाइल्ड, जो मालन्यूरिश चाइल्ड है जिसके अंदर माल न्यूट्रिशन हो गया है, may have something other than marasmus, उसके अंदर marasmus से अलग हटके कुछ और चीजें भी दिख-, देखने को मिल सकती हैं। marasmus तो होगा होगा, कुछ और चीजें भी होंगी। Among the more common types of malnutrition are serious deficiencies in, क्या क्या चीज कमी हो जाएगी? आयरन की कमी हो जाएगी, आयोडीन की कमी हो जाएगी, जिंक की कमी हो जाएगी, विटामिन ए की कमी हो जाएगी। क्लियर है? तो वो सब चीजें तो रहेंगी रहेंगी, साथ साथ में ये सब भी कमियां देखने को मिलती हैं। Risk factor for marasmus, growing up in a developing country, क्या रिस्क फैक्टर है? डेवलपिंग कंट्री में जो ग्रो कर रहे हैं is a risk factor of marasmus. किसको हो सकता है, कहां रिस्क है होने का? जो लोग डेवलपिंग कंट्री में ग्रो कर रहे हैं और जिनके पास कमाई का साधन नहीं है, कमा नहीं पाते, बेचारे गरीब हैं, ठीक है ना। तो poor people of developing country हम कह सकते हैं, जो डेवलपिंग कंट्री के पुअर लोग हैं। एरियाज डेट हैव फेमाइंस और हाई रेट्स ऑफ पॉवर्टी, या जहां पे अकाल पड़ता हो, मान लो डेवलपिंग कंट्री है, कुछ खास हिस्सों में अकाल पड़ जाता है और गरीबी बहुत ज्यादा है। Higher percentage of children with marasmus, वहां पर marasmus की संभावना उन बच्चों में ज्यादा देखी जाती है। Nursing mothers may be unable to produce enough breast milk due to malnutrition, this affect their babies. जो नर्सिंग मदर होती है, जब माएँ अपने बच्चों को दूध पिला रही है, अब उनको खाना पीना तो मिलता नहीं है, माँ खुद दूध नहीं बना पा रही है, इनफ ब्रेस्ट मिल्क, उनको दूध नहीं आ रहा है इतना कि बच्चे को दूध मिले, उन बच्चों में भी marasmus हो जाता है। Viral, bacterial and parasitic infection can cause children to take in too few nutrients. जब बच्चा बीमार रहेगा, वायरल, बैक्टीरियल, पैरासिटिक इन्फेक्शन रहेगा, यानी कि जहां बीमारियां ज्यादा होती हैं वहां बच्चा हर समय बीमार रह रहा है तो खाना पीना कम खाएगा, खाना पीना कम खाएगा तो marasmus हो जाएगा। तो यहां पे थोड़े से क्या है, रिस्क फैक्टर अलग है, ठीक है ना। Regions with high disease rates and insufficient medical care, जहां डिजीज बहुत ज्यादा होती है, मेडिकल केयर नहीं होती, may also have the other factor that reduce the chances of people having enough food to eat, ठीक है ना। डिजीज ज्यादा रहती है, मेडिकल केयर नहीं हो पाती, तो वहां पे भी क्या रहेगा, बच्चा उस लेवल से खाना पीना नहीं खा पाएगा। अब इसको डायग्नोज कैसे करते हैं हम लोग? A doctor can often make a preliminary diagnosis. Preliminary मतलब सबसे पहले ऊपर से देख के कैसे चेक करेगा, of marasmus through a physical exam, ऊपर से देखेगा बच्चे को। मेजरमेंट सच एज हाइट नापेगा, वेट नापेगा, and can determine whether a child has marasmus. Height और वेट को मेजर करके उस एज के बच्चे की जितनी नॉर्मल होनी चाहिए उससे कंपेयर करेगा और देखेगा अगर उससे कम है तो marasmus की कंडीशन को वो सोच सकता है कि है शायद उसको। When those measurement are well below the measurements that a healthy child of a particular age should have, कह रहा है अगर वो वाले मेजरमेंट, हाइट और वेट जो मेजरमेंट है वो एक हेल्दी वाले बच्चे से काफी कम होंगे अगर, तो marasmus may be the cause, तो उसका कारण marasmus हो सकता है। A lack of motion in the malnourished child may also help confirm a diagnosis of the marasmus. Motion, चलना फिरना बच्चा नहीं चाह रहा, थोड़ा बहुत चल रहा है, थक जा रहा है, तो ये marasmus की कंडीशन हो सकती है। Children with the condition tend to lack the energy, उसके अंदर एनर्जी नहीं होगी और will to do anything, और कुछ चाहत नहीं होगी करने की, विल मतलब इच्छा नहीं है कुछ काम करने की।
ठीक है। Marasmus is difficult to diagnose using blood test. Blood test से डायग्नोज करना मुश्किल होता है। दिस इज बिकॉज, ऐसा क्यों है, many children with marasmus also have infections that can affect blood test result. जिन बच्चों को marasmus होता है उनमें कई बार कुछ और इन्फेक्शंस भी पाए जाते हैं, तो हमको लगता है कि उन इन्फेक्शन की वजह से दिक्कत है, बट एक्चुअल में दिक्कत किसकी वजह से हो रही होती है, marasmus की वजह से हो रही होती है। क्लियर है? How is marasmus treated? तो यहाँ पर ट्रीटमेंट का वही तरीका है भाई अपना। Initial treatment of marasmus often include dried skim milk powder. Dried skim जो मिल्क पाउडर होता है उसको हम लेंगे मिक्स्ड विद बॉइल्ड वाटर, उसको पानी के साथ मिला करके देना स्टार्ट करेंगे। बाद में the mixture can also include vegetables oil, बाद में उसमें हम वेजिटेबल ऑयल भी मिलाना स्टार्ट करेंगे उसी मिल्क वाले पाउडर वाले जो बॉइल्ड वाटर के साथ दे रहे हैं, such as sesame oil, casein oil and sugar. Casein is milk protein, casein एक क्या होता है, मिल्क प्रोटीन होता है। The oil increases the energy content and density of the mixture. Oil से क्या होगा, एनर्जी कंटेंट बढ़ेगा, बच्चे के अंदर एनर्जी आना स्टार्ट होगी। Once a child start to recover, जब एक बार वो रिकवर करना स्टार्ट कर देगा, they should have a more balanced diet, फिर हम उसको और ज्यादा अच्छी डाइट देंगे that meet their nutritional need. ठीक है ना, शुरुआत में हमारा सबसे पहला काम क्या, उसको एनर्जी प्रोवाइड करवाना। Okay, if dehydration is a problem, अगर डिहाइड्रेशन इज प्रॉब्लम है, एक डिहाइड्रेशन एक प्रॉब्लम मतलब पानी की कमी है शरीर में because of diarrhoea, rehydration should also be a priority. अगर बच्चे को डिहाइड्रेशन रहता है, डायरिया रहती है, तो उसमें रिहाइड्रेशन करवाएंगे उसको। A child may not necessarily need fluid delivered intravenously, जरूरी नहीं कि उसको आईवी है ना, जो बोतल चढ़ाते हैं हम लोग, ड्रिप लगाते हैं, उसी के थ्रू उसको पानी दिया जाए। ओरल हाइड्रेशन में भी सफिशिएंट, ग्लास में पानी डाल के ओआरएस देते रहो, उससे भी काम हो जाता है। Infections are common among children with marasmus, जिन बच्चों को marasmus है उनमें इन्फेक्शन बड़ा कॉमन होता है। सो ट्रीटमेंट विद एंटीबायोटिक्स और अदर मेडिकेशंस इज स्टैंडर्ड, क्योंकि उनमें इन्फेक्शन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं तो हम साथ में एंटीबायोटिक को भी यूज कर सकते हैं। Treating infection and any other health issues can help give them the best chance of recovery, है ना। Treating infection and any other health issues, marasmus के साथ साथ कुछ इन्फेक्शन या कुछ और हेल्थ इशू है, अगर उसको भी साथ में ट्रीट करेंगे तो बेस्ट चांस होते हैं रिकवरी के। तो एक तो हो गया ये तीन तीन नंबर में आ रहा है तुम्हारे पास, तो इतना लिख दोगे, अदरवाइज ज्यादातर क्या आता है, डिफरेंस आ जाएगा तुम्हारे पास, है ना, डिफरेंस आ जाए या दो नंबर का आ जाए। तो देखो यहाँ पे बड़ा अच्छा मैंने यहाँ पे डिफरेंस निकाल के रखा हुआ है एक। मान लो दो नंबर का क्वेश्चन आ गया तो ये सारे पॉइंट एक साथ लिख दो। मान लो क्या आ गया, वो आ गया kwashiorkar आ गया, ये सब लिख दोगे, marasmus आ गया, ये सब लिख दोगे, ठीक है ना। ये पॉइंट भी लिख के चले आओगे तब भी काम चलेगा दो नंबर में, और डिफरेंस आ गया तो, तो ये है ही है, बात समझ में आ रही है। तीन नंबर में भी आ गया तो भी अगर ये सारे पॉइंट लिख दोगे तब भी काम चल जाएगा, लेकिन कोशिश करना थोड़ा सा डिटेल करने के लिए। तीन नंबर में भी एक ये लिख दोगे तो भी काम चल जाएगा, ठीक है ना। यानी कि ऊपर जो हमने पढ़ा है ये उसकी समरी है। आओ फटाफट देखते हैं।
किन में पाया जाएगा? इन प्री स्कूल चिल्ड्रन। किन में पाया जाता है ये? प्री स्कूल चिल्ड्रन, एक से पांच साल की एज वाले। Due to low protein intake, देखो kwashiorkor में क्या है, इधर kwashiorkor है, उधर marasmus है। Low protein intake, mild growth retardation, growth में रिटार्डेशन काफी कम होती है। Mild reduction in body weight, body weight में उतना ज्यादा रिडक्शन नहीं होगा, मतलब कि ग्रोथ जो होती है बच्चे की उतनी ज्यादा नहीं रुकती है, ठीक है, और जो बॉडी का वेट भी बहुत ज्यादा कम नहीं होता, माइल्ड होता है। प्रोट्रूडिंग एब्डोमेन, ये पेट बाहर निकला रहता है। And subcutaneous fat reserve, subcutaneous fat बना रहता है। ये देखो बात बताऊंगा मैं अभी यहाँ पे। Ribs not very prominent, ribs का मतलब क्या है, इस बच्चे की देखो ये हड्डियां दिखती हैं, है ना, यहां पर ऐसा नहीं होगा, नॉट प्रोमिनेंट, नहीं चमकेंगी नहीं। पुअर एपेटाइट, भूख कम लगती है। इनलार्ज फैटी लीवर, यहाँ पे लीवर जो रहता है बच्चे का बहुत ज्यादा निकला हुआ रहेगा, मतलब बड़ा हो जाता है, निकला नहीं रहता, बड़ा हो जाता है। ओडिमा प्रेजेंट, जगह जगह स्वेलन रहती है, यहाँ एंकल पर है ना, पेट में आ गया। मून फेस, चेहरा चांद जैसा हो जाएगा। स्पार्स हेयर, हेयर स्पार्स जैसे हो जाएंगे। फ्लैकी पेंट लाइक स्किन हो जाएगी। लेथार्जिक एनर्जी नहीं रहेगी। Require adequate amount of protein, यहाँ पे प्रोटीन ही चाहिए होता है सबसे ज्यादा। अब मैं कंपैरिजन करवाता हूं, देखो ये एक से पांच साल के बच्चे के बीच में है, ये एक साल से नीचे वाले बच्चों में ज्यादातर होता है। एरो लगा हुआ है लेस देन वन ईयर, ठीक है ना। Due to low calorie intake, यहां पर क्या, due to low protein intake, ये स्पेशली किसके लिए है, प्रोटीन के लिए है। यहां पर कैलोरी यानी कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट सब आता है इसके अंदर। Mild growth retardation, severe growth, इसके अंदर ग्रोथ पूरी रुक जाती है क्योंकि पूरा पूरा मालन्यूट्रिशन हो गया है। Severe reduction in body weight, यहाँ पे बॉडी वेट भी बहुत ज्यादा गिर जाता है, बट यहाँ पर mild reduction in body weight, difference समझ में आ रहा है, ठीक है। श्रंकन एब्डोमेन, पेट पिचका हुआ होता है। सबक्यूटेनियस फैट नॉट प्रिजर्व, यहाँ पे एब्डोमेन फूला हुआ है, प्रोट्रूडिंग आउट, और सबक्यूटेनियस फैट रिजर्व बचा हुआ है, लेकिन यहाँ पर subcutaneous fat not preserve, subcutaneous fat खत्म हो जाता है, ठीक है। रिब्स आर नॉट प्रोमिनेंट, यहाँ पे जो छाती की हड्डियां होती है वो नहीं चमक रही है, रिब्स प्रोमिनेंट यहाँ पे ये चमक रही हैं, ठीक है। ये क्या होता है, पुअर एपेटाइट, इनकी भूख खत्म हो चुकी होती है, बट ये वोरेसियस फीडर, इनकी भूख रहती है। यहाँ पे, यहाँ पर क्या है, लिवर बड़ा हुआ होता है, बट यहाँ पर क्या है, नो फैटी लिवर है। यहाँ पे एडिमा, बॉडी में जगह जगह सूजन रहती है, यहाँ पे सूजन नहीं रहेगी, ठीक है। यहाँ पे मून फेस रहता है, यहाँ पर ओल्ड मैन लाइक फेस, बूढ़ा बच्चे की तरह लगता है। नो हेयर चेंजेस नोटेड, यहाँ पर बालों में कोई भी चेंज नहीं आता, यहाँ पे स्पार्स हेयर हो जाते हैं। ड्राई एंड रिंकल स्किन हो जाती है यहाँ पर, यहाँ पे फ्लैकी पेंट लाइक स्किन रहती है। अलर्ट बट इरिटेबल, यहाँ पर क्या है, अलर्ट रहता है बट चिड़चिड़ापन रहता है। यहाँ पे आलसी हो जाएगा, लिथार्जिक, आलस आएगा, ठीक है। Then requires adequate amount of protein, fat and carbohydrate, यहाँ तीनों चाहिए, यहाँ केवल क्या चाहिए होती है, प्रोटीन चाहिए होती है। ये डिफरेंस भी अगर याद कर लोगे सफिशिएंट है, पर्याप्त है, उससे ज्यादा करने की हमें जरूरत नहीं है। क्लियर है? तो ये था हमारे पास प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन, यानी कि प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होने वाली डिजीज। एक डिजीज तो पूरी प्रोटीन की वजह से थी और दूसरी डिजीज में प्रोटीन के साथ साथ, यानी कि जो marasmus था उसमें प्रोटीन के साथ साथ कार्बोहाइड्रेट और फैट भी इन्वॉल्व था।
ठीक है, क्लियर है। तो डिफरेंस को पक्का याद कर लो ना, डिफरेंस याद कर लोगे उतना ही तुम्हारे लिए सफिशिएंट हो जाएगा, लेकिन हमको बाकी चीजें भी समझना जरूरी थी। तो क्या करना है पता है ना, पढ़ना है और रिवाइज करना है। डिफरेंस के बारे में लिख के प्रैक्टिस कर लोगे, काम खत्म हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम आती है वीडियो को दोबारा देखें, कोई दिक्कत है कॉल करें और पढ़ते रहें और रिवाइज करते रहें। All the best.